અયોધ્યા આખું રામમય બની ચૂક્યું છે ત્યારે અયોધ્યા નગરીમાં કિન્નર સમાજના વડા છે તે પણ આવી રહ્યા છે, મહામંડલેશ્વર છે તેઓ પણ આવી રહ્યા છે. તેમને પ્રાણ પ્રતિષ્ઠામાં ઉપસ્થિત રહેવા માટે આમંત્રણ છે. આપ બતાइए, अयोध्या नगरी राममय हो चुकी है, किस प्रकार का माहौल आप देख रहे हो?
किन्नरों से राम के बारे में कैसा होना चाहिए, बिना राम के तो किन्नरों की अस्तित्व ही नहीं है। मेरी पहचान राम से होती है, मेरे समुदाय की पहचान राम से होती है। तो राम नहीं तो किन्नर नहीं। अयोध्या का जब विनाश हो रहा था, विकास नहीं हो रहा था, जब भी हम थे, हमने देखा वो हाल। आज विकास हो रहा है तो हमसे ज़्यादा खुशी की कोई कहते नहीं सीमा नहीं है। आज मेरा नर नारी का विकास हो रहा है, हर घर घर राम है, मर्यादा पर सुतर राम आ रहे हैं और सारा देश मर्यादाओं के साथ बंधता जा रहा है। तो इसीलिए मेरा देश राम में हो गया है और हमसे ज़्यादा किन्नरों से ज़्यादा कोई खुशी नहीं होगा।
हर प्रांत से लोग आ रहे हैं, राम भक्त हर जगह से आ रहे हैं। कितना महत्वपूर्ण था Ram Mandir बनना?
देखिए, महत्वपूर्ण तो इतना था कि जैसे कि मरे हुए को संजीवनी मिलना, क्यों धीरे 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 करके हमने संप्रदाय मार दी, हमने मर्यादाएं मार दी, हमने नदियों को पतन पे ले आए, हम नारियों को पतन पे ले आए, गायों के पतन पे, संस्कृति के पतन पे ले आए। इसलिए इस समय बिल्कुल अंत पे बैठ के हम इस समय मर्यादा पुरुषोत्तम राम का मंदिर बनना इसलिए जरूरी था क्योंकि हमें प्लेनेट बचाना है। जी ट्वेंटी में भी हमारे मोदी जी कहते हैं एक प्लेनेट एक परिवार, तो एक परिवार जब ही होगा जब सारा हिंदुस्तान राम में होगा और हिंदुस्तान को देख के पूरा वर्ल्ड राम में होगा और विश्व गुरु था और विश्व गुरु के पे बैठेगा तो जब भी हम प्लेनेट को बचा पाएंगे। तो राम का आना यानी कि प्लेनेट बचाना।
पूरी अयोध्या नगरी सजी हुई है, Ram Mandir Pran Pratishtha में किसके आभारी मानते हैं आप, कौन निमित्त है?
देखिए, निमित्त तो हमारे मोदी जी और योगी जी हैं। आज से पहले राम मन-, Ram Mandir को एक मुद्दा बना के रखा और ये भूल गए थे कि Ram Mandir मुद्दा नहीं, इतने करोड़ों लोगों की आस्था है। वो मुद्दा 500 साल बन के रहा और आज कोई मुद्दा रहा ही नहीं तो उन्हें ना आने का मुद्दा चाहिए। तो राजनीति ना करके हम अब संस्कृति पे चले, संविधान पे चले और सनातन पे चले, सबकी जय होगी।
अ, जिस प्रकार से Ram Mandir Pran Pratishtha महोत्सव है, कांग्रेस को भी न्योता दिया गया था, उन्होंने कहा जाता है कि ठुकराया है, कितना नुकसान होगा?
देखिए, कांग्रेस में बचा कौन है? राहुल विदेश में पड़ा है, सोनिया विदेश की, उन्हें संस्कृति से मतलब क्या है? जो संस्कृति जाने वही तो राम को पहचाने। उन्हें तो अयोध्या एक मुद्दे में चाहिए थी, वो मुद्दा उनका हो चुका है खत्म। और अयोध्या का क्या, पूरे हिंदुस्तान का मुसलमान हिंदू सब जान चुका है कि बिना राम के कुछ भी मुमकिन नहीं है। और आज अयोध्या में खाली हिंदुओं का विकास हुआ है, जाके देखिए सारा मुसलमान खुश है, चढ़ाव चरण खड़ाऊ बनाने वाला खुश है। उस इंसान को पूछे जो Ram Mandir के लिए लड़ रहा था, वो भी मुसलमान पक्ष था। आज सारा मुसलमान दिल से खुश है और अयोध्या का चार चौबंद कहते हैं चार गुना विकास हो गया, एयरपोर्ट बन गया, नई नई सड़कें बन गई, हॉस्पिटल बन गए। यही तो एक समाज को चाहिए होता है। और एक मंदिर से एक शहर का इतना विकास होता है, एक राम के नाम से पूरा शहर राम में हो जाता है, तो इससे बड़ी चीज़ क्या है? क्योंकि वो राम ना कभी भारत छोड़ के गए थे, संस्कृति छोड़ के गए थे, सिर्फ कुछ दिनों के लिए। ये लोगों ने राजनीति करी, उन्होंने राजनीति टोटियाँ सीख गई, टिप्पण बंद हो गए, अब वो हॉलीडे के लिए कहीं पे भी जाए।
बिल्कुल, आने वाले दिनों में लोकसभा चुनाव है, किसे नुकसान किसे फायदा?
देखिए, मुद्दा बनाने वालों को नुकसान है, Ram Mandir बनाने के लिए फायदा, क्योंकि हमने तो 2018 में भी बोला था जो मेरे राम का नहीं हमारे किसी काम का नहीं। 18 में मैंने बोला था इसी अयोध्या आंदोलन में, दो से आज विपक्ष नहीं छोड़ा, कल ये ना हो कि हम तुम्हें भी ना छोड़े। तो मोदी जी ने हमारी बात मान लेनी, जो मेरे राम का वो हमारे काम का।
બિલકુલ, જોઈ શકાય છે મહામંડલેશ્વર છે, અલગ અલગ વિસ્તારથી તેઓ આવ્યા છે. આપ બતાइए किस तरह का माहौल अयोध्या नगरी में आप देख रहे हैं?
जी आ, बहुत सुंदर और सत्य का जीत हुआ है, सनातन धर्म का जीत हुआ है। पूरा अयोध्या नगरी आ, म- पूरा अयोध्या नगरी दुल्हन की तरह सजा हुआ है। मैं यही कहना चाहती हूँ कि आ, राम राम सत्य हैं, राम ही सत्य हैं। राम भगवान 500 बरस से एक टेंट के कुटिया में थे, आज उनका भव्य मंदिर बन रहे हैं। इसके पीछे बहुत सारे हमारे कार सेवक ने अपना जान के आहुति दिया और बहुत सारे हमारे बुजुर्गों ने आ, अपना आ, बलिदान दे के आज Ram Mandir भव्य तरीके से बन रही है। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है, सनातन धर्म का जीत है। और हम ये कहना चाहती हूँ कि राम Ram Mandir ऐसे नहीं बना और राम भगवान से हम लोग को सीखना चाहिए। राम रा, राम भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम थे, तो उन्होंने एक अपने पिताजी का एक वचन को रखने के लिए उन्होंने आ, अपना चौदह बरस वनवास थे, तो चौदह बरस वनवास थे तो भी हमारे किन्नर माता चौदह बरस वनवास थी। और आ, वो आ, वो आज 500 बरस के बाद ये Ram Mandir बनने जा रही, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है और हमारे किन्नर लोग का बहुत बड़ा आ, ये खुशी है। और हम लोग अपना खुशी एक आ, अपने शब्द में मैं व्यक्त नहीं कर सकती हूँ, इतना ज़्यादा खुशी है। और रामचरितमानस में किन्नरों के लिए 26 बार उल्लेख हुआ है, तो राम भगवान से हमारा कितना पुराना नाता है आप लोग जान ही रहे हो। और रामचरितमानस में ही नहीं है, हर पुराणों में, हर उसमें, चाहे महाभारत में देखो, चाहे आप उसमें रामायण में देखो, हर चीज़ में किन्नरों का अस्तित्व मिला जाता है। और आज आ, राम युग आ रही है तो किन्नर युग भी आया है, तो किन्नर लोग इतना एक अलग तरीके से अपना खुशी व्यक्त कर रहे हैं कि नाच गाना करके अपना सोहर मंगल गाना गा के अपना खुशी व्यक्त कर रहे हैं। और हम एक बात ये कहना चाहती हूँ, देखिए हमारे हम लोग जहाँ बैठे हैं उसके पीछे हमारे आ, बहुत पुराना, बहुत सालों, बहुत पुराना हमारे समाधि है, हमारे बुजुर्गों के हजारों साल पुराना हमारे समाधि है। तो हम ऐसे अयोध्या नगरी है जहाँ पे बहुत पुराना इतिहास है किन्नरों का। और हम यही कहना चाहती हूँ कि आ, सनातन धर्म का जीत है और राम भगवान से बहुत कुछ सीखना पड़ेगा आप लोग को। आजकल खाली धर्म का बात हो रही है और कहीं ना कहीं संस्कृति और परंपरा का बात नहीं हो रही है। अपने बच्चे लोग में भी, आने वाले संतति में भी आप लोग संस्कार और परंपरा जरूर डालिए। और जब तक हमारे आने वाले संतति में संस्कार और परंपरा नहीं होगी तब तक हमारा सनातन धर्म मजबूत नहीं होगा। इसीलिए आप लोग से कहती हूँ कि राम भगवान का मंदिर तो बन रही है, इसका तो हम लोग सब खुशियाँ हम लोग व्यक्त कर रहे हैं, मगर राम भगवान का क्या संस्कृति था, उसका क्या परंपरा था, क्या संस्कार था उनका, ये भी हम लोग को सीखना चाहिए और जीवन में ये लागू करना चाहिए और आने वाले बच्चे को भी ये लागू करवाना चाहिए।
બિલકુલ જોઈ શકાય છે આ પ્રમાણે મોટી સંખ્યામાં કિન્નર સમાજના લોકો છે એ ઉપસ્થિત થઈ રહ્યા છે. જો કે વડા ખુદ અત્યારે સરયુ નદીના કાંઠે બેસીને તેઓ અત્યારે હાલ રામમય બની ચૂક્યા છે અને રામની કથા વર્ણવી રહ્યા છે. કેમેરામેન પ્રદીપ સાથે ધનરાજ બાગલે, ABP Asmita, અયોધ્યા.